हलो एब्रीवान मैं उस्वाम मैं राफ सेका स्वागत करता हूँ मेरे इस नए वीडियो पे सो गाइस जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी कॉलेज का ओफलाइन क्लासेस के रिलेटेट कोई भी इंफरमेशन आता है मैं आप लोगों को दे दूँगा समझाना चाहता है किन-किन लोगों का ओफलाइन क्लासेस होने वाला है किन-किन का भी नहीं आया है इंफरमेशन वो सब के बार में हम डिश्कस करते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले जो डेट है आप लोग देख सकते हैं 11-10-2021 का है यानि की रिसेंट है और अभी हम देख लेते हैं to whom it may concern it is being informed to Indian students that on the basis of the order of Ministry of Education and Science of Kirgiz Republic on the beginning of academic year 2021-2022 on 15th September the education process of S. Tantisev S.N. Medical Institute Kanth will start on 1st November 2021 in mixed form that is lecture will be online lecture will be on online and classes will be offline for students of second semester which is 5th year program and 6th year program and 11th semester 6th year student तो पहले इसको समझ लेते हैं जो पहला पारग्राफ बोल रहा है वो क्या बोल रहा है तो Ministry of Education जो की किरगिस Republic के हैं उन्होंने उनका जो permission है उसके हिसाब से जो classes है जो की 15th September से सुरू हो गया है कुछ लोगों का October में भी सुरू हो रहा होगा लेकिन कुछ senior लोगों का 15th September से भी सुरू हो गया था तो ये जो प्रोसेस है 1st November से 2021 1st November से आपका offline classes होगा कीन का 5 year program and 6 year program के जितने भी 2nd semester के student है और जितने भी 11th semester के student है यानि की first year second semester यानि की second semester हो गया और final year का first semester यानि की 11th semester हो गया तो वो सभी का offline classes होगा जितना भी class है वो offline होगा और जो online है वो online lectures होगा तो mixed education system अभी है और इसके बाद note में नीचे क्या लिख्या गया है वो भी देख लेते हैं All students must book their tickets accordingly and bring their COVID-19 immunization certificate along with them तो आपको पहले तो book कर लेना है अपना जो flight है और उसके साथ साथ आपको COVID-19 का immunization certificate यानकी vaccination certificate चाहिए First dose, Second dose दोनों होना चाहिए और इसी के साथ साथ अगर आपने Second dose अभी तक नहीं लिया लगभख हर कोई ले लिया होगा अगर आपने लहीं लिया तो आप ये देख लिजे कि जल्दी से जल्दी ले पाएंगे बहुत देख लिजे नहीं तो आप COVID-19 का negative certificate अपने साथ जरूर ले के जाए और ये तो हो गया for other student respective notice will be according to the available flight schedule तो बाकी जितनों का भी offline class होगा या online class होगा वो अभी यहाँ पे नहीं दिया गया है सिर्फ second semester और 11 semester के दिया गया है बाकी जितने भी है वो flight के schedule के हिसाफ से दिया जाएगा आगे दिया जाएगा कब दिया जाएगा वो अभी नहीं बोला गया है लेकिन आगे आपको information मिल जागा जब भी कोई information आता है मैं आपको update दे दूँगा तो अभी नीचे लिखा गया submit your COVID-19 immunization certificate in room number 113 तो आपको जाने के बाद आपका जो COVID-19 immunization certificate है वो जाने के बाद आपको 113 room number पे देना है याद रखिए 113 room number पे जो कि आपको जो main building है जहाँ पे आप पढ़ते हैं जहाँ पे institute है बहाँ पे आपको मिल जाएगा और किसी को भी आप पूछेंगे तो बो पत दा देंगे जिसे कि देख सकते हैं यह information अभी तक के लिए आया है और अगर आप लोगों ने मुझे instagram पे फोलो नहीं किया तो फोलो कर दीजे और और अगर आपने मेरे telegram channel को भी join नहीं किया है तो join कर लिजे क्योंकि ऐसे update मैं पहले बहां पे डाल देता हूं और इसके बा आप लोगों कोई वीडियो पसंद आया हूगा थेंक्स पर वाचिंग